ये कोई ऐसा वैसा हलवा नहीं है, ये है विटामिन, प्रोटीन और कैल्शियम से भरपूर हमारा हलवा। बस दिन में दो चम्मच खा लो, हड्डियाँ मजबूत होंगी और दिन भर थकावट भी दूर होगी। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे Bhune hue chane लिए हैं और साथ ही यहाँ पे मैंने गुड़ ले लिया है, साथ ही यहाँ पे मैंने मखाने लिए हैं और साथ ही बादाम ले लिए है और साथ ही यहाँ पे मैंने खसखस ली है। तो इस हलवे को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने सारी हेल्थी चीज़ें यूज़ की हैं और ये हलवा हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हम चने ले लेंगे और चने हम एक ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और चनों को हम डालकर ग्राइंड करके इसका हम पाउडर बनाकर तैयार करेंगे। तो अब हम कढ़ाई में मखाने डाल देंगे और मखानों को हम यहाँ पे ड्राई रोस्ट करेंगे और इनको हम तब तक रोस्ट करेंगे जब तक हमारे जो मखाने हैं वो थोड़े से क्रंची ना हो जाएं। तो मखानों को रोस्ट करते वक्त गैस का फ्लेम यहाँ पे हम हाई और मीडियम के बीच में रखेंगे। चलिए इसमें हम बादाम डाल देंगे और साथ ही साथ हम बादाम भी इसमें थोड़ी देर रोस्ट कर लेंगे। तो लगातार इसको हम चलाते रहेंगे। तो चलिए अब हम चेक करेंगे और ये देखिए मखाने हमारे क्रंची हो चुके हैं। तो चलिए बादाम और मखाने अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। अगर आप बादाम रोस्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, आप नहीं करना चाहते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो कढ़ाई पे यहाँ पे मैंने घी डाल दिया है और ये देखिए मैंने चनों का यहाँ पे पाउडर बनाकर तैयार कर लिया था और इसको हम भून लेंगे। वैसे तो चने पहले से ही भुने हुए होते हैं, लेकिन इसको हम थोड़ी देर और भूनेंगे तो हमारा जो हलवा है बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो थोड़ा सा ऊपर से हम घी और डाल देंगे और लगातार इसको चलाते हुए थोड़ी देर इसको हम भून लेंगे और गैस का फ्लेम यहाँ पे हम मीडियम रखेंगे। और जैसे जैसे ये भूनता जाएगा बहुत ही बढ़िया इसमें से खुशबू आने लगेगी। तो ये देखिए जैसे जैसे इसको हम भूनते जा रहे हैं इसका हल्का हल्का सा कलर भी चेंज होता जा रहा है। तो हमने जो बादाम और मखाने रोस्ट किए थे उनका मैंने पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। तो इसको मैंने इसके बीच में डाल दिया है। तो चलिए इसको अब हम चला लेंगे। तो चलिए इसके ऊपर हम थोड़ा सा घी और डाल देंगे। बस एक ही चम्मच इसमें हम और घी डालेंगे। तो चलिए घी डालने के बाद इसको हम फिर से चला लेंगे और दो मिनट तक इसको हम और भून लेंगे। और ये देखिए इसका कलर काफ़ी चेंज हो चुका है और चने हमारे अच्छी तरह से भूनकर तैयार हो चुके हैं। तो अब हम कढ़ाई में पानी डाल देंगे। तो एक गिलास इसमें हम पानी डाल देंगे और साथ ही यहाँ पे मैं इसमें गुड़ डाल रही हूँ। तो गैस का फ्लेम अब हम यहाँ पे हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पे गुड़ को हम पानी में अच्छी तरह से मेल्ट होने देंगे।
तो ये देखिए, गुड़ हमारा मेल्ट हो चुका है। अगर आप इसको छानना चाहते हैं तो आप इसको छान भी सकते हैं। तो चलिए एक चम्मच घी हम इस चाशनी में डाल देंगे और इसमें हम दो से तीन बॉयल आने देंगे। तो ये देखिए बॉयल आने शुरू हो चुके हैं। तो चाशनी को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना। तो बस अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो चलिए इसमें अब हम थोड़ी सी खसखस डाल देंगे, यानी कि पॉपी सीड्स। तो चलिए इसमें अब हम मखाने और Bhune hue chane का जो पाउडर हमने बनाकर तैयार की है, डाल देंगे इसमें और मिला देंगे अच्छी तरह से। तो बस यहाँ पे हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे ही इसको हम पकाएंगे और अच्छी तरह से इसको हम ऊपर से प्रेस करेंगे ताकि इसमें जो लम्स हैं वो सारे इसमें से लम्स निकल जाएं। लगातार इसको हम चलाते रहेंगे। और ये देखिए ये गाढ़ा भी होना शुरू हो चुका है। और ये देखिए हमारा चने और Makhane ka halwa बनकर तैयार हो चुका है, जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बस रात को सोते समय आप इसको दो से तीन चम्मच दूध के साथ खा लें। तो ये लीजिए हमारा चने और Makhane ka halwa बनकर तैयार है। तो आप भी कीजिए ट्राई, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।